This is Monika Singh and welcome back to our channel. आज आपके लिए है मैथ्स का lesson plan number nine mathematics English language में, ठीक है? और इसी के साथ मैंने आपको एक और सजेशन दिया है कि और भी जो lesson plan है आपको इंग्लिश में बनाने हैं तो ट्रांसलेशन ऐप आपको telegram पर उसका लिंक दिया है, वो आप यूज़ कर सकते हो। जो बाकी के हिंदी के लेसन प्लान्स पड़े हुए हैं ना, हिंदी लैंग्वेज में मैथ्स के, उनको ट्रांसलेट करके लिख सकते हो, ठीक है? अगर अपने आप से नहीं बन पा रहे हैं डेवलपमेंट्री क्वेश्चंस नहीं होता है शुरुआत में थोड़ी सी दिक्कत पड़ती है, और अगर अभी से आपने बनाना शुरू किया है तो बिल्कुल दिक्कत हो रही होगी, तो आप उनको यूज़ कर सकते हो, ठीक है? इसका पीडीएफ आपको telegram से मिल जाएगा, और कोशिश चली रही है कि थोड़े और भी आपको प्रोवाइड करा दिए जाएँ, और कुछ आपको खुद से बनाने पड़ेंगे, बिल्कुल बनाने पड़ेंगे। तो आपको मैंने एक छोटा सा हेल्प रास्ता बताया है, सजेशन दिया है, मानेंगे तो जल्दी हो जाएगा काम, बाकी आप अपने तरीके से करना तो जानते ही हैं जैसे भी आप करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले आपका लेसन नंबर है, क्लास सेक्शन है, स्कूल है, डेट, सब्जेक्ट, सब सब्जेक्ट, ये तो आप मेंशन करते ही हो, आप अच्छे से जानते हो। नेक्स्ट आपका topic आ जाता है, हमारा topic है आज triangle geometry सब सब्जेक्ट में। जनरल ऑब्जेक्टिव्स आपके आप जानते हैं सब्जेक्ट पर रिलेटेड होते हैं, तो ये सेम रहने वाले हैं आपके ट्वेंटी लेसन प्लान्स में। नेक्स्ट स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स आपके topic पर बेस्ड होते हैं, जैसे ही आपका topic बदलेगा स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स बदल जाते हैं, जितने आप टीचिंग पढ़ ले रहे हैं उनसे रिलेटेड आपके ये स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। नेक्स्ट हमारा सहायक सामग्री, teaching aid, roll up board लिया है हमने, ठीक है, उसी पर आपने क्या है जो डायग्राम्स हैं वो बना लिए होंगे ट्राइंगल के, तो रोल अप बोर्ड आपका टीचिंग एड हो गया। प्रीवियस नॉलेज, बच्चे को कुछ बेसिक नॉलेज होगी ट्राइंगल के बारे में, वही हम मानकर चलते हैं, और उसी पर आधारित, इसी पर बेस्ड हम इंट्रोडक्टरी क्वेश्चंस करते हैं, यही मानकर कि बच्चे को इसकी जो थोड़ी बहुत है वो कुछ नॉलेज है, पूर्व प्रीवियस नॉलेज से ये रिलेट कर पाएंगे, ठीक है। इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन मैक्सिमम हम फाइव कर सकते हैं, लास्ट क्वेश्चन मान के चलते हैं, बच्चे को इसका आंसर नहीं आता होगा, जिसको हम प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन बता देते हैं। हमारे question introductory questions previous knowledge पर तो बेस्ड होने चाहिए, साथ ही ऐसे होने चाहिए जिसका बच्चे आंसर कर पाए आसानी से, ऐसा नहीं डिफिकल्ट से क्वेश्चन आपने ले लिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। हर एक क्वेश्चन एक दूसरे से रिलेटेड होना चाहिए और लास्ट वाले क्वेश्चन से तो बिल्कुल रिलेट करना चाहिए कि आप क्या पूछना चाह रहे हैं, सीधे सीधे समझ में आ जाए। क्योंकि आप जब फाइनल lesson plan भी बनाते हैं और एग्जामिनर आपसे कहेंगे lesson plan बढ़ाने के लिए, तो उनको भी समझ में आ जाए कम से कम कि आपने जो क्वेश्चंस किए हैं वो किस तरफ जा रहे हैं, क्या वो topic पर कनेक्ट हो पा रहे हैं या नहीं हो पा रहे हैं। तो आपके ऐसे क्वेश्चंस होने चाहिए, ठीक। तो आपने क्वेश्चंस किया, बच्चों ने आंसर कर दिया। इसके बाद टीचर्स स्टेटमेंट, आपने क्या किया, स्टेटमेंट दी कि आज हम थ्री टाइप्स ऑफ ट्रायंगल पढ़ने वाले हैं और ट्रायंगल की और भी प्रॉपर्टीज़ पढ़ने वाले हैं, ठीक है।
Students are listening carefully. आपने पहला पॉइंट लिया टाइप्स ऑफ ट्रायंगल, ये आपका ऑब्जेक्टिव हो गया। Students will be able to classify the triangle based on sides and angles. Explanation दी आपने, आप दोनों चीज़ें कर सकते हैं, डेवलपमेंटरी क्वेश्चंस भी आप कर सकते हैं शुरुआत में, या नहीं बन पा रहे हैं तो आप सीधे एक्सप्लेनेशन भी दे, दे सकते हैं, क्योंकि लास्ट में आपने जो क्वेश्चन पूछा होगा ना ट्रायंगल का, उससे रिलेटेड आप यहाँ पे क्या है एक्सप्लेनेशन दे सकते हैं। तो आपने बता दिया टाइप्स ऑफ ट्रायंगल के बारे में, based on based on sides and based on angles, ठीक है। Students are listening carefully while looking all on the black board, ठीक, एट द ब्लैक बोर्ड। आगे ये एक्सप्लेनेशन का थर्ड वाला पॉइंट यहाँ पे आ गया, राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है, जो कि एंगल बेस्ड था। नेक्स्ट आपका, नेक्स्ट हमारा पॉइंट है teaching point medians of triangle. आप ट्रायंगल के मीडियंस के बारे में बताना चाह रहे हैं। डेवलपमेंट्री आपने क्वेश्चंस किए यहाँ पर, ये एक्सप्लेनेशन हो गई और बच्चे क्या है यहाँ पर आंसर किया, और यहाँ आप लिख सकते हैं स्टूडेंट्स आर लिसनिंग केयरफुली, ठीक। ये ब्लैक बोर्ड वर्क में कुछ नहीं है, यहाँ मीडियन शो किया हुआ है, तो आप कोई भी पिक्चर लेकर पेस्ट कर सकते हो या फिर ब्लैक बोर्ड लेकर उस पर ऐसा ड्रॉ करके दिखा सकते हो मीडियन को, ठीक है। इसमें ज़्यादा नज़र नहीं आ रहा होगा, लेकिन आपको मीडियन तो पता ही है ना, मैथ्स तो इतना पढ़ा हुआ है, पता पड़ जाएगा कैसा वाला आपको पिक्चर यहाँ यूज़ करना है। बाकी नहीं तो गूगल पे देख लीजिएगा, मीडियन डालेंगे तो एक पिक्चर आपको मिल जाएगी, तो वो आप मेंशन कर देंगे, ठीक। आगे नेक्स्ट आपका, आप एल्टीट्यूड ऑफ ट्रायंगल के बारे में बता रहे हैं, टीचिंग ऑब्जेक्टिव हो गया, डेवलपमेंट्री क्वेश्चंस किया आपने, बच्चे ने आंसर किया, और डेवलपमेंट्री क्वेश्चंस कैसे कर रहे हैं आप पिक्चर को शो करते हुए, ठीक, आसानी हो जाती है। मैथ्स में बहुत आसान है ये चीज़ कि आप पिक्चर ले लें, डायग्राम ले लें और उससे रिलेट करके आप डेवलपमेंट्री क्वेश्चन करें। आगे अगर आप lesson plan बनाना चाहते हैं और ज्योमेट्री वगैरह बड़ा आसान हो जाता है। या इसके अलावा अगर आप इक्वेशन पढ़ा रहे हैं चैप्टर, तो उसके अंदर आप इक्वेशन ले लें बेसिकली, और उसमें आप क्वेश्चंस पूछ लें कि यहाँ पर फर्स्ट टर्म कौन सा है, सेकंड टर्म कौन सा है, और उससे रिलेट करके आप डेवलपमेंटरी क्वेश्चन बताएंगे, और बाद में टीचर स्टेटमेंट में, स्टेटमेंट में आप तो सारी एक्सप्लेनेशन दे ही देते हैं कि आप क्या पढ़ाना चाह रहे हैं इस topic के अंदर, ठीक है। तो मैथ्स में बड़ी आसानी हो जाती है इससे। आगे आपका एक्सप्लेनेशन दिया आपने एल्टीट्यूड के बारे में, स्टूडेंट्स आर लिसनिंग केयरफुली, ठीक। नेक्स्ट आपके exterior angles and exterior angles of a triangle and its property. आप एक्सटीरियर एंगल के बारे में बता रहे हैं, उसकी प्रॉपर्टी के बारे में बता रहे हैं, पिक्चर वही आ जाएगी एक्सटीरियर एंगल और उसकी, अ, एक्सटीरियर एंगल से रिलेटेड, ठीक है। और आप ये जो पिक्चर है ना, इन क्वेश्चंस की हेल्प से भी बना सकते हैं, क्योंकि आपने जो यहाँ पे जो क्वेश्चन किया गया है ना, वो इन्हीं पिक्चर से किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चों ने आंसर किया है, एक्सप्लेनेशन आपने दे दी है, तो एक्सप्लेनेशन यहाँ तक कंप्लीट हुई। नेक्स्ट आपका finding the value of exterior angle, आप एक्सटीरियर एंगल की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, ठीक है। डेवलपमेंट्री क्वेश्चंस हो गए, बच्चों ने आंसर किया है, और नेक्स्ट आपकी एक्सप्लेनेशन आपने दे दी रिलेटेड, ये आपको सम, आपने सम सॉल्व करके दिखा दिया कि एक्सटीरियर एंगल आप कैसे निकाल रहे हैं, ठीक है।
ये इवेल्युएशन क्वेश्चन है आपके, हमने आपको बताया था, बच्चे को अगर समझ में आया तो वो आंसर कर पाएगा, तो लास्ट में हम इवेल्युएशन क्वेश्चन कर लेते हैं, तीन चार जितने आप चाहें। और होमवर्क वर्क, वर्क यहाँ पे दे दिया आपने, होमवर्क दो क्वेश्चन दिए आपने बच्चों को करने के लिए, तो यहाँ ही आपका lesson plan कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। कोई और क्वेरी हो तो आप पूछ लीजिएगा, डिस्कशन ग्रुप आपके पास है ही telegram पर, ठीक है, पीडीएफ आपको मिल जाती है। और नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thanks for watching.